हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का DREAM MISSION पर। आज हम बंगाल के गवर्नर जनरल के अगले गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली को इंक्लूड किए हैं। इनका जो कार्यकाल रहता है सत्रह सौ अंठानवे से 1805 ईस्वी तक रहता है। लगभग सात वर्षों के कार्यकाल में जो है ये बंगाल के गवर्नर जनरल रहते हैं। पिछला जो हमने गवर्नर जनरल बताया उसमें हमने लॉर्ड कॉर्नवालिस को बताया था, जो कि नागरिक सेवा के जनक माने जाते हैं। तो ये भी जो है वो सहायक पद्धति के जनक माने जाते हैं यहाँ पर। तो इन्हीं के बारे में यहाँ पर आपको बताएँगे। तो क्योंकि यहाँ से जो है प्रश्न आपको हंड्रेड परसेंट आगे आने वाले एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसलिए इस चैप्टर को जो है जो ज़रूर ज़रूर आप पढ़िए, क्योंकि यहाँ से पिछले बार टोटल देखा जाए तो लगभग सात से आठ प्रश्न बने थे SSC के हर एक शिफ्टों में। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं लॉर्ड वेलेजली को। तो यहाँ पर देखिए लॉर्ड वेलेजली का जो कार्यकाल रहता है, लॉर्ड वेलेजली का कार्यकाल यहाँ पर देखिए सत्रह सौ अंठानवे से 1805 ईस्वी तक रहता है। लगभग सात वर्षों का कार्यकाल रहता है इनका बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में। इनके द्वारा सबसे मेन जो है वो एक पद्धति चलाई जाती, पद्धति चलाई गई, उसे सहायक संधि पद्धति कहते हैं और इनके जनक भी माने जाते हैं। अब ये सहायक संधि पद्धति क्या थी, तो इसके द्वारा जो है वो अंग्रेजी राज्यों का विस्तार किया जाता था, यानी अंग्रेजी राज्यों को बढ़ाया जाता था, जिसमें कि डील होती थी कंपनी और जो भारतीय रियासत के राजा होते थे उनके बीच में, उनके बीच में डील होती थी और उन राज्यों को जो है वो सहायक संधि द्वारा हड़प लेते थे। तो लॉर्ड वेलेजली ने ये प्रयोग जो है वो इनके जनक माने जाते हैं सहायक संधि के। लेकिन इनसे पहले भी जो है वो प्रयोग फ्रांसीसी गवर्नर जो है वो डुप्ले द्वारा ये किया गया था, क्योंकि अंग्रेजों से पहले फ्रेंच आए थे तो फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले द्वारा भी जो है सहायक संधि पद्धति जो है सबसे पहले शुरू किया गया था। तो यहाँ दो प्रश्न बन जाते हैं, सहायक संधि पद्धति के जनक किसे, तो लॉर्ड वेलेजली को। लेकिन सहायक संधि का प्रयोग जो है वो पहला किसने किया, तो फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले द्वारा किया गया। आगे बढ़ते हैं, देखिए सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्य। अब जो जो सहायक संधि स्वीकार करते हैं उन राज्यों को यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहला जो राज्य था वो था हैदराबाद के निज़ाम। यहाँ पर देखिए हैदराबाद के निज़ाम ने सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में सबसे पहले सहायक संधि स्वीकार की थी। अब उसके जस्ट एक साल बाद मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे में, तंजौर सत्रह सौ निन्यानवे में, यानी दो राज्य जो है वो सत्रह सौ निन्यानवे में, क्योंकि यहाँ से आपको प्रश्न हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे। पहला राज्य जो है वो हैदराबाद के निज़ाम, यानी जो भी हैदराबाद के निज़ाम थे उन्होंने जो है सत्रह सौ अंठानवे में सबसे पहले सहायक संधि स्वीकार की थी। अब यहाँ पर देखिए अवध 1801 में, जो पेशवा थे बाजीराव द्वितीय, उन्होंने 1802 में, बरार एवं भोंसले, सिंधिया 1804 में, अन्य अन्य भी राज्य थे जैसे कि जोधपुर, मछेड़ी, इस तरह के राज्य भी जो है वो सहायक संधि स्वीकार किए थे। अब आगे बढ़ते हैं वो राज्य जो सहायक संधि को अस्वीकार करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सहायक संधि अस्वीकार करने वाले राज्य, तो एक ही राज्य थे इंदौर के होलकर, और ये प्रश्न भी पिछले बार पूछा गया है। और इंदौर के होलकर और ब्रिटिश इंडिया कंपनी के बीच में जो है एक संधि होती है जिसे मंदसौर की संधि के नाम से जाना जाता है। ये प्रश्न पिछले बार बना था। तो अस्वीकार करने वाले में एक राज्य है इंदौर के होलकर, इन्होंने जो है वो सहायक संधि अस्वीकार की यानी स्वीकार नहीं की। अगला यहाँ पर देखिए, इनके द्वारा जो है लॉर्ड वेलेजली लॉर्ड वेलेजली द्वारा निर्माण भी होता है। Most important Fort William College Kolkata की निर्माण जो है 1800 ईस्वी में वो करते हैं, फोर्ट विलियम कॉलेज की निर्माण कोलकाता में। और इस कॉलेज के निर्माण का उद्देश्य क्या रहता है यहाँ पर देखिए, तो उद्देश्य रहता है नागरिक सेवा भर्ती यानी सिविल सर्विसेज की भर्ती और अंग्रेजी भाषा की शिक्षा को देना था। फोर्ट विलियम कॉलेज का यही उद्देश्य था। अगला पॉइंट यहाँ पर देखिए, टीपू सुल्तान जो है, जो कि मैसूर के शेर कहे जाते थे, तो इन ये जो है टीपू सुल्तान चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध यानी चौथा जो अंग्रेज और टीपू सुल्तान के मध्य जो युद्ध होते हैं उसमें ये मारे जाते हैं। और कब मारे जाते हैं तो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। ये इन ये, इसे जरूर याद रखिएगा। आगे देखिए, यहाँ पर देखिए, लॉर्ड वेलेजली जो है वो स्वयं को बंगाल का शेर कहता था, क्योंकि बहुत सारे राज्यों की इन्होंने सहायक संधि द्वारा जो है वो स्वीकार अंग्रेजी राज्य में मिलाया था। तो लाजमी सी बात है कि ये अच्छे बड़े कार्य की उस अंग्रेजों की दृष्टि से, तो उन्हें बंगाल का शेर कहते थे स्वयं को। और इनकी मृत्यु जो है 1805 ईस्वी में हो जाती है और इनका कार्यकाल वहीं पर समाप्त हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सेशन आपको पसंद आया होगा। DREAM MISSION पर आपको जो है इस तरह की वीडियोज़ लगातार मिलती रहेंगी। तो यहाँ से जो हम जितने भी यहाँ पर आपको प्रश्न बता बता रहे हैं, पिछले जो तीन चार वीडियोज आई हैं बंगाल के गवर्नर जनरल से, तो यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट जो है प्रश्न देखने को मिलेंगे। अगला जो इन सभी से प्रश्न आएगा उसमें अब हम बंगाल के गवर्नर जनरल जो है वो भारत के गवर्नर जनरल बन जाते हैं लॉर्ड विलियम बेंटिंक, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो DREAM MISSION को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।